Unacademy.
नमस्कार दोस्तों, अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि देश के अंदर मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी कौन सी है तो आपके दिमाग में आएगा Delhi. बट लास्ट ईयर सब लोग चौंक गए क्योंकि Delhi के मुकाबले मुंबई का pollution ज्यादा था, जबकि मुंबई की ज्योग्राफी इस तरीके की है कि मुंबई में pollution Delhi के मुकाबले ज्यादा हो ही नहीं सकता। उसके बावजूद भी ये चीज देखने को मिली। रिसेंटली साइंटिस्ट ने कुछ रिसर्च पेपर पब्लिश किए जहां पर उन्होंने बताया कि लास्ट ईयर विंटर में मुंबई का pollution Delhi के मुकाबले ज्यादा क्यों था। इस रिपोर्ट का नाम है triple dip La Nina unorthodox circulation and unusual spin in air quality of India. यहां पर नाम से आपको समझ में आ जाएगा कि ला नीना की वजह से जो नॉर्मल एयर सर्कुलेशन है वो चेंज होता हुआ दिखाई दिया था लास्ट ईयर, जिसकी वजह से मुंबई में pollution ज्यादा था। अब क्या चेंजेस हुए थे, मुंबई के मुकाबले Delhi में pollution क्यों ज्यादा होता है और लास्ट ईयर क्या गड़बड़ हुई, इन सारी चीजों को मैं शुभेंद्र चौहान इस सेशन के अंदर चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में एसआरसी टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको हमें मिल जाएगा। इसके अलावा यूपीएससी, सीएससी की तैयारी करना है, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है, तो दोस्तों आप लोगों के पास में एक बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि Unacademy अब केवल Online नहीं है, Unacademy ने अपने ऑफलाइन सेंटर खोल दिए हैं Delhi के करोलबाग मुखर्जी नगर के अंदर और प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोगों को ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ाना है। अगर आपको इन ऑफलाइन क्लास के अंदर जुड़ना है तो आप बिल्कुल से जुड़ सकते हो। इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो, वहां पर कोड डालना ये वाला, जिसके बाद में आपको चालीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिलेगा। इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा, बिल्कुल से इस सेशन के अंदर जुड़ो। इसके अलावा अगर आप यूपीएससी के लिए प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हो और आपको इकोनॉमी में दिक्कत आ रही है, तो इकोनॉमी का एक अलग से Capsule Course भी लॉन्च किया गया है विवेक सिंह सर द्वारा, जिनके नाम की यूपीएससी के अंदर स्टैंडर्ड किताबें चलती हैं इकोनॉमी के लिए, तो आप बिल्कुल से इनके सेशन के अंदर भी जुड़ सकते हो। चलिए दोस्तों, आप समझने का प्रयास करते हैं यहां पर हुआ क्या। देखो, लास्ट ईयर का ये आर्टिकल है जो बताता है कि मुंबई का Air Quality बुरा था Delhi के मुकाबले। अब ऐसा क्यों था? इसका एक बहुत बड़ा कारण था ला नीना। ला नीना क्या होता है? एक अनयूजुअल एयर सर्कुलेशन है। होता यह है, पैसिफिक महासागर के अंदर इक्वेटर के आसपास नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड और साउथ ईस्ट ट्रेड विंड चलती हैं, जिसकी वजह से विंड जो है वो पानी को उधर ले जाती है। कई बार ये विंड जो है ये तेज चलती है, स्ट्रांग हो जाती है, तो पानी ज्यादा उधर जाता है। अब आप समझना, मान लो इमेजिन कि ये हमारा समुद्र है, ये समुद्र के अंदर पानी है, अब समुद्र के अंदर जो पानी गर्म होता है वो केवल ऊपर का ही होगा। क्यों? क्योंकि पानी गर्म हो क्यों रहा है? सूरज के कारण। सूरज की रोशनी ऊपर वाली लेयर पे ही रहेगी, नीचे तो नहीं रहेगी। इसे ऐसे इमेजिन करो कि एक पानी का ग्लास आप छत पे छोड़ा है भरी धूप में, तो आप पाओगे कि उसका ऊपर वाला पानी गर्म था, अंदर वाला ठंडा था। सेम समुद्र में भी होता है कि ऊपर पानी गर्म होता है, अंदर ठंडा होता है, है ना। अब क्या हुआ कि एयर ऐसे मूवमेंट करने लगी, ऐसे मूव करने लगी ना, तो एयर के साथ पानी भी मूव करेगा, पर कौन सा पानी, अंदर का के बाहर का? बाहर वाला, ऊपर वाला, टॉप मोस्ट लेयर। तो ये टॉप मोस्ट लेयर का पानी इस साइड मूव करेगा, यानी कि ये जो गर्म पानी है इस साइड आ जाएगा, उधर कौन सा रहेगा, तो नीचे का पानी ऊपर आएगा ठंडा वाला, तो इधर ठंडा रहेगा, इधर गर्म रहेगा, है ना। जब भी ट्रेड विंड ज्यादा स्ट्रांग होती है तो इधर ज्यादा गर्म पानी आ जाएगा, उधर ठंडा रहेगा, उसे लानीना कहते हैं। अब आप समझना एक और चीज, कि कोई सी गर्म चीज होती है ना वो तो एक्सपांडेड होती है और ठंडी चीज कॉन्ट्रैक्टेड होती है। अब आप समझो कि पानी लगातार इधर आ रहा है तो यहां पर एक उल्टा स्लोप भी तो बन रहा होगा, ऐसा सा, यहां पर पानी कम है, इधर पानी ज्यादा है, स्लोप ऐसा है, तो पानी का मूवमेंट उधर होना चाहिए, पर विंड के कारण पानी इधर आ रहा है। पर किसी साल अगर विंड कमजोर हो जाए तो, तो फिर ये पानी राइट साइड जाने लगेगा, और अगर राइट साइड जाने लगेगा तो गर्म पानी राइट साइड शिफ्ट होगा, तो उसे हम अल नीनो कहते हैं। अल नीनो ला नीना में अंतर समझ रहे हो, बेसिक। अब अगर ला नीना है तो ला नीना की वजह से अनयूजुअली समुद्र का तापमान ठंडा हो जाता है। पिछले तीन सालों से हम लोगों को ला नीना इफेक्ट देखने को मिल रहा है। ला नीना की वजह से भारत के ऊपर इंपैक्ट ये पड़ता है कि भारत के अंदर ज्यादा बारिश होती है, अल नीनो की वजह से कम बारिश होती है, है ना। तो पिछले तीन सालों से ला नीना देखने को मिल रहा है, और जब पिछले तीन सालों से ला नीना देखने को मिल रहा है तो इसे कहा जाता है triple deep La Nina. Triple deep क्यों? ट्रिपल मतलब तीन साल, डीप मतलब समुद्र का तापमान कम होना, किसकी वजह से? ला नीना की वजह से। तो वो चीज हम लोगों को यहां पर देखने को मिल रही है। अब समुद्र हमारे क्लाइमेट का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, क्योंकि समुद्र का तापमान कम ज्यादा होगा तो हमारे क्लाइमेट के सर्कुलेशन पे, हवा के ऊपर भी असर पड़ने लगेगा। क्योंकि यहां पर समुद्र का तापमान कम होने लगा भारत के आसपास भी, तो ऐसी कंडीशन में भारत के अंदर एयर सर्कुलेशन चेंज हो गए, जिसकी वजह से मुंबई में पॉल्यूशन ज्यादा बढ़ गया। पर मुंबई में पॉल्यूशन ज्यादा बढ़ गया एक्सेप्शनल केस में, उसके पहले नॉर्मल केस समझो कि यार मुंबई में जनरली पॉल्यूशन कम क्यों होता है Delhi के मुकाबले। तो देखो यहां पर आप देखना कि ये इंडिया है, ये यहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरता है, यानी कि 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ, और 30 डिग्री का लेटीट्यूड कुछ यहां आता है इस जगह पे।
Delhi जो है वो 30 डिग्री के लेटीट्यूड के ऊपर है, टेम्परेट रीजन, जहां पर वेस्टर्ली विंड्स चलती हैं इस तरीके की। पंजाब यहां है, पंजाब के अंदर स्टबल बर्निंग होगी, बर्न होने के बाद में ये जो वेस्टर्ली विंड है वो पंजाब की जितने भी धुआं है वो सब Delhi में ले आएगा, Delhi के अंदर पॉल्यूशन बढ़ जाएगा। इवन यहां पर नॉर्दर्न प्लेन का भी जो पॉल्यूशन है वो Delhi के आसपास आके इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि अरावलीज के अंदर वो अटक जाता है, उसके आगे नहीं जा पाती हवा, जिसके कारण से यहाँ पर पॉल्यूशन हम लोगों को ज्यादा मिलता है। इसके अलावा Delhi समुद्र से दूर है तो लैंड ब्रिज सी ब्रिज नहीं चलेगी। वहीं मुंबई के अंदर क्या हो रहा है, ये मुंबई है, मुंबई में भी इंडस्ट्रियलाइजेशन ज्यादा ही है, पर मुंबई में क्या होता है कि मुंबई समुद्र के पास है तो यहां पर लैंड ब्रिज और सी ब्रिज चलती है, जिसके कारण से हवा सर्कुलेट होती रहती है, पॉल्यूशन कम होता रहता है। यहां हवा सर्कुलेट नहीं हो पाई ना Delhi में, इस कारण से Delhi में पॉल्यूशन ज्यादा है, पर मुंबई में इस वजह से कम है। पर लास्ट ईयर क्या हुआ, लास्ट ईयर ये वेस्टर्ली विंड चलने की बजाय नॉर्दर्ली विंड चलने लगी, मतलब विंड जो है वो नॉर्थ से साउथ की तरफ चलने लगी, जिसकी वजह से पंजाब का जो पॉल्यूशन है वो Delhi में ना जाते हुए नीचे की तरफ आया, वो वेस्टर्न घाट के यहाँ मुंबई के यहाँ पे आके रुक गया। पहला तो ये हुआ। दूसरा, लैंड ब्रिज सी ब्रिज होता क्या है जिसकी वजह से मुंबई का पॉल्यूशन कंट्रोल रहता है? तो देखो, जब दिन का समय होता है या गर्मी का समय होता है तो धरती तेज गर्म होती है, वार्म, और समुद्र जो है वो धीरे गर्म होता है तो ये ठंडा होता है। गर्म जगह के अंदर हाई टेम्परेचर होने के कारण लो प्रेशर होता है और ठंडी जगह में हाई प्रेशर। हवा की खासियत है कि वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती है, और हवा का नाम जब भी रखा जाता है तो उसके ओरिजिन के आधार पे कि कहां से वो ओरिजिनेट हो रही है। ऐसी कंडीशन में इसे क्या कहा गया है, सी ब्रीज। सिमिलरली जब मैं ये कह रहा था ये विंड, तो ये कहां से आ रही है, नॉर्थ से, तो इसे नॉर्दर्ली विंड कह रहे हैं। ओरिजिन जहां से वहां से देखेंगे। ये विंड जो है ये क्या है, नॉर्थ वेस्ट विंड। क्यों? क्योंकि ओरिजिन नॉर्थ वेस्ट साइड से है, है ना। तो इस तरीके से क्या होता है, ये सी ब्रीज चलने लगती है और समुद्र की साफ हवाएं यहाँ आती है और जमीन की गंदी हवाएं चली जाती है मुंबई में। ये कब होगा, जब समुद्र, और फिर जब रात का समय होगा या ठंड का समय होगा, तब जमीन से हवा उल्टी चलने लगेगी, सेम उल्टा हो जाएगा। यहां पर क्या हो रहा है, समुद्र की हवा जमीन पे आ रही है। ऐसी कंडीशन में जमीन की हवा तो नहीं जा रही, वो पॉल्यूशन वहीं ठहरा हुआ है।
समुद्र की हवा जमीन पे आ रही है, पॉल्यूशन वही है, पर यहां पर क्या हो रहा है, रात के समय जब जमीन ठंडी होती है तो जमीन की हवा समुद्र की तरफ जाती है तो पॉल्यूशन क्या होता है, कम होता है। पर ला नीना की वजह से समुद्र का तापमान कम रहा, यानी कि ये कंडीशन रही जिसके कारण से जमीन की हवा समुद्र तरफ आ नहीं पाई, इसकी वजह से पॉल्यूशन जो है वो ज्यादा रहा। ये चीज हम लोगों को देखने को मिली। आई होप आपको ये बातें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे ऐसा टेन कमेंट करना। यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो आप हमारे ऑफलाइन सेंटर्स के अंदर जुड़ सकते हो। इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोगों को यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं, तो बिल्कुल से आप इन सेंटर्स के अंदर विजिट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना।